नमस्कार दोस्तो, हमारी चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है मरते दम तक नहीं होगा कमर में दर्द, खुटनों का दर्द, दोस्तो सुगर, मोटापा, कॉलोस्टोल और दिल की विमारियां आपके आसपास भी नहीं आएगी बस आपने इस एक चीज का सेवन करना है और बिमारियां छुमंतर की तरहें गायब हो जाएंगी दोस्तो, आपका पूरा सरीर बिलकुल निरोगी बन जाएगा नसों की गैस की समस्या दूर हो जाएगी आपका पाचन मजबूत बन जाएगा आपको किसी भी तरहें के पेट की रोगों का सामना नहीं करना पड़ेगा दोस्तो, यदि आपकी छाती में जमा कफ है तो उसको भी निकालने के लिए ये एक बहुत कारगर दवा है और आपके सरीर के निरोगी बनाने का काम करती है दोस्तो, यदि आपको पित के दोस हैं या वात के दोस हैं वात और पित को ये सांत करने का काम करेगा वात और पित से जुड़े हर तरहें के रोग का एक कारगर इलाज करेगा दोस्तो, आज की इस वीडियो में हम जिस चीज की जिस आयरुवेदिक दवा की बात कर रहे हैं, वह है दोस्तो सोंट, दोस्तो सोंट बहुत ही लाबकारी आयरुवेदिक दवा है, जिसके इस्तमाल करके आप बहुत रहें की बीमारियों से बचे रहते हैं, दोस्तो सोंट और अदरक एक ही होता है, जब अदरक सूख जाता है, तो उसे सोंट कहा जाता है इसे कई परकार के नाम से जाना जाता है और बहुत सारी बीमारियों के लिए एक कारगर दवा है बहुत सारी दवाईयों को बनाने के लिए इसका परियोग किया जाता है दोस्तो सोंट के गुणों में यह कप को कम करने का काम करता है आपकी 36 में जमा बलगम को निकालने का काम करता है खाने को पचाने का काम करता है यानि आपकी पाचन से जुड़ी असुदियों को दूर करता है आपके पाचन को मजबूत बनाता है आपको पेट के रुगों से बचा कर रखता है दोस्तों पित के पर कोप को कम करता है, पित को सही करने का काम करता है, दोस्तों सभी इतरहें के वात दोसों का इलाज है, और वात के दोस के कान ही हमें कमर दर्द जोड़ों का दर्द, यानि किसी भी परकार के दर्द की जो समस्या होती है, वो कहीं न कहीं वात दोस के कान ही ह और ये उस दोस को ही खतम करतेगा, यानि आपके उस दर्द की जड़ को ही खतम करतेगा, उस जड़ का ही इलाज करतेगा, तो आपका दर्द छूमंतर की इतरहें गायब हो जाएगा, और दूसरा काम करेगा आपका पाचन, दोस्तों जब आपका पाचन मजबूत होगा, तो जो आप खाएंगे वो आपके सरीर में लगेगा। आपके सरीर में किसी भी विटामिन और मिननल की कमी नहीं होगी। और जब आपके सरीर में किसी विटामिन और मिननल की कमी नहीं होगी, आप उसकी भी समस्या के इलाज के लिए सोंट का परियोग कर सकते हैं पेट फूलने जैसे समस्या में यदि आप सोंट का सेवन करेंगे तो आपको तुरंत फाइदा मिलेगा सरीर में गैस बनने के काण दर्द होने के समय भी यदि आप सोंट का परियोग करते हैं तो यह एक रामबान दवा की तरह काम करता है, जिस व्यक्ति में उल्टी, खट्टी डखार आना, जी मतली होना जैसी समस्यां देखने को मिलती है, उन्हें भी इस सोंट का सेवन करना चाहिए, यदि आपको पतले दस्ताते हैं, पेट में मरोड जैसे समस्यां हैं, आपको सोंट के चून को गुनगुने पानी के साथ लेना चाहिए, जिन लोगों में उल्टी होने की समस्यां, आप किसी यारदोस्ते सुनते हैं कि उसको उल्टी हमेसा होती हैं, तब आप बोलिए कि सोंट के चून को आउला के चून के साथ मिला कर लीजिए, और उसकी ये समस्या दूर हो जाएगी दोस्तो आपकी चाहे कब के समस्या कितनी भी पुरानी से पुरानी हो दोस्तो उसके लिए एक कारगर दवा की तरहें काम करता है आपकी उस समस्या का बेल कोल जड़ से इलाज करता है जिन भी मेरे भाईयों को जोड़ों कदा दिया किसी भी परकार के दर्द की समस्य है वो इस सोंट का सेवन कर सकते हैं दिल की बीमारी उसे बचने के लिए कोलोस्टोल को सही करने के लिए डाइपटिस को कंटोल करने के लिए सोंट का आप सेवन कर सकते हैं दोस्तों आप सोंट को दूद के साथ उबाल कर ले सकते हैं या सोंट का powder बनाईए आप और उस powder के एक चमच को छोटा चमच होता है न जो चाई वाला चमच उसके एक चमच को आप दूद के साथ या गुनगुने पानी के साथ सेवन कीजी वैसे आप गुनगुने पानी के साथ सेवन करेंगे तब आपको आदे का फाइदा होगा और आपकी सभी इतरहें के समझ चाएं दूर हो जाएंगे दोस्तों आप इसका सेवन दिन में किसी भी समय कर सकते हैं यानि खाने के एक घंटे के बाद तो दोस्तों देर किस बात की है आप भी इस नुस्के का आज से ही सेवन शुरू करतीजी और अपने सरीर को बलकुल निरोगी बनातीजी तो दोस्तों यह थी हमारी वडियो यदि आपको हमारी वडियो अच्छी लगे